सभी का tech study ITI YouTube channel पर। आईटीआई के प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन 12 अगस्त से होने वाले हैं एंड जिसमें एडमिट कार्ड एक बार जारी हुए थे, उसमें डेट जो है 1 अगस्त आ रही थी। उसके बाद से फिर से वेबसाइट से एडमिट कार्ड वाले पोर्शन को हटा दिया गया था डाउनलोड करना। अभी फिर से सही एडमिट कार्ड आप सबके डाउनलोड होने लगे हैं। एडमिट कार्ड चाहे आप फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे आप सेकेंड ईयर के स्टूडेंट हो, सभी के एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के दो तरीके हैं, जिसमें से एक तरीके से आप अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं, दूसरा जो तरीका उसमें आईटीआई आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड करके दे सकता है। बल्क में डाउनलोड करने का ऑप्शन अभी नहीं आ रहा है, मतलब आईटीआई भी सिंगल ही डाउनलोड कर पाएगा, आपको भी अपना खुद ही डाउनलोड करना होगा। कैसे आप डाउनलोड करेंगे उसी बारे में इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप बात करेंगे। वेबसाइट का नाम क्या है, skill India digital dot G O V dot in. इसी पे आके आपको लॉगिन करना है एंड यहाँ से आप एडमिट कार्ड डाउनलोड कर पाएंगे। तो वीडियो को सभी तक पहुंचाने के लिए प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा एंड साथ में चैनल पर नए हैं, सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लीजिएगा। यहाँ पे आपको आईटीआई की ऐसी सभी अपडेट्स के साथ साथ जॉब अप्रेंटिसशिप की अपडेट और पढ़ाई की वीडियोस मिलती रहती हैं, जिन्हें आप प्लेलिस्ट में जाके देख भी सकते हैं। तो चलिए यहाँ डाउनलोड करने के लिए देखें, सबसे पहले आप यहाँ पे क्या करेंगे, लॉगिन वाले ऑप्शन पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देखिए कई ऑप्शंस आते हैं। एक आता है लर्नर या पार्टिसिपेंट, इसमें फर्स्ट ईयर जितने वन ईयर या फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं वो यहाँ पे क्लिक करके लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड करेंगे। सेकंड होता है पार्टनर, यहाँ पे आईटीआई अपना लॉगिन करेगा एंड उससे फिर आपका एडमिट कार्ड वो डाउनलोड कर सकते हैं ट्रेनिंग सर्च करके। और ये है आईटीआई के सेकेंड ईयर के स्टूडेंट्स के लिए पोर्टल, यहाँ से सेकेंड ईयर के सभी स्टूडेंट अपना लॉगिन करके डाउनलोड कर सकते हैं। कैसे करेंगे तो आपके केस में आपको अपना पीआरएन नंबर और यहाँ पे आपको अपनी डेट ऑफ बर्थ इंटर करनी है, ठीक है। उसके बाद आप सबमिट करेंगे, आपका एडमिट कार्ड डाउनलोड हो जाएगा। अब पार्टनर की अगर बात करें, आईटीआई कैसे करेगा, तो आईटीआई यहाँ पे आएगा और इसमें एक चीज़, एक ऑप्शन आपको मिलेगा, देखिएगा यहाँ पे, इसमें आपको जाना होगा एंड यहाँ से आप क्या करेंगे, अपना एडमिट कार्ड स्टूडेंट्स का जो है डाउनलोड कर सकते हैं। ऑप्शन है आईटीआई या एनएसटीआई क्रिएटर का, यहाँ आप जाके जितना कुछ है, attendance, formative assessment, practical exam, CBT exam fees, इन सब चीज़ों को मैनेज करते हैं। तो यहाँ क्रिएटर लॉगिन में आईटीआई जो है लॉगिन करके अपना एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड करके दे सकते हैं। अब हम बात करते हैं वो तरीका जिससे आप लोग कर सकते हैं। तो इसमें आपको आना है लर्नर एंड पार्टिसिपेंट में, यहाँ आपको मोबाइल नंबर इंटर करना है, ठीक है। इसके बाद आपको एक इसका कोड इंटर करना होगा जो आपने पासवर्ड बनाया होगा, और उसके बाद आपको जो ओटीपी आएगा वो इंटर कर लेना है। कर लेते हैं इंटर, फिर आपसे मिलते हैं इसी वीडियो में। जैसे आप ओटीपी इंटर करके लॉगिन करेंगे, आपके सामने एक जस्ट आएगा, never share your credentials with anyone, इसको आपको ओके कर देना है। अब देखिए यहाँ पे आपकी प्रोफाइल ओपन हो गई है, ठीक है। आपका पीआरएन, आपका सब कुछ यहाँ पे दिख रहा है, किसमें आपका एडमिशन हुआ वो भी आपको दिख रहा है। और नीचे जब आप आएंगे, यहाँ देखिए download practical hall ticket, download CBT hall ticket, CBT fee payment, download marksheet, download certificate, इतनी चीज़ें आ रही हैं। तो आपको पहले प्रैक्टिकल हॉल टिकट पे जस्ट क्लिक कर देना। देखिए यहाँ कोई कलर में या किसी चीज़ में कोई चेंज नहीं होगा, ठीक है। आपको फिर नीचे क्या करना है, क्लिक here पे क्लिक करना है।
जैसे आप क्लिक here पे आएंगे, एक डैशबोर्ड आपके सामने इस तरह से ओपन हो जाएगा। ठीक है, अब ये डैशबोर्ड जो आ रहा है इसमें आप देखिए आपकी यहाँ पे प्रोफाइल दिखेगी। ठीक, इस डैशबोर्ड पे अगर आप क्लिक करेंगे यहाँ तो यहाँ नीचे अभी देखिए कुछ नहीं आ रहा। ठीक, इस पे आप आइए, यहाँ देखिए सीबीटी फी है, डैशबोर्ड है। ठीक, इस पे आप क्लिक करिए, यहाँ आपकी एक प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। ठीक है, आप देखेंगे यहाँ पे आपकी एक प्रोफाइल आ जाएगी। यहाँ एक्शन में आएंगे, देखिए क्या दिखेगा आपको, जो सीबीटी फी वाला पोर्शन था, देखिए यहाँ थोड़ा सा ना क्रिटिकल बनाया लोगों ने। जैसे आप डैशबोर्ड पे क्लिक कर रहे हैं, यहाँ आप क्लिक करते हैं तो यहाँ एक डैशबोर्ड है, एक सीबीटी फी है, तो आपको इस सीबीटी फी पे क्लिक करना है। ये मोबाइल से कर रहे हैं, आप लोग भी मोबाइल से आसानी से कर पाएंगे। यहाँ आपको आपका पूरा डिटेल दिखेगा, इसी पे आपको एक्शन पे आना है। एक्शन पे आप आएंगे तो आपको दिखेगा डाउनलोड प्रैक्टिकल हॉल टिकट, जिसे कि हटा दिया गया था। इस पे आप क्लिक करेंगे, आपका प्रैक्टिकल हॉल टिकट डाउनलोड हो जाएगा। देखिए आपके सामने हम इसे ओपन भी कर रहे हैं, इसमें आप लोग देख पाएंगे आपका पूरा जो डिटेल है वो रहेगा। ये देखिए, ठीक है, फुल आपको डिटेल दिख जाएगी। नीचे आपको दिख जाएगा ट्रेड प्रैक्टिकल कब से है, 12 अगस्त 2024 से है, 9:30 बजे से है। टाइमिंग जो है इस पे आपको पहुंच जाना है, अगर आप नहीं पहुंचते हैं तो फिर आप मुश्किल में फंस सकते हैं। Address government ITI Sohawal Faizabad Ayodhya road Beniganj, ये यहाँ पे नहीं होना था क्योंकि आईटीआई अब सोहावल में शिफ्ट हो गया है। तो सोहावल आपका जो ITI है जहाँ आप पढ़ रहे हैं, प्रैक्टिकल आपका वहीं पे होगा। ये चीज़ का भी आपको ध्यान रखना है। एक और चीज़ देखिएगा, यहाँ पे आपको फ़ोटो नहीं आ रहा है, तो सभी कैंडिडेट्स को यहाँ पे अपना फ़ोटो पेस्ट कर लेना है जिनका भी नहीं आ रहा है। एंड जाके यहाँ पे आपको अपने प्रिंसिपल से साइन करा लेना है अपना, साथ में आपको एक अपना ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेके जाना है। कोशिश करिएगा आप लोग आधार कार्ड लेके जाइएगा। ठीक है, नीचे देखिए बहुत सारी चीज़ें इसमें दी गई हैं कि जो एड्रेस है वो चेंज भी हो सकता है, तो उसको आपको अपने प्रिंसिपल से कंफर्म कर लेना है। एक वैलिड आइडेंटिटी प्रूफ आपको लेके जाना है। 45 मिनट पहले आपको वहाँ पे पहुँचना है। ठीक है, प्रैक्टिकल एग्जामिनेशन की जो है वो फर्स्ट डे सिर्फ मेंशन है, इसके बाद की जो डेट है वो जो टाइम टेबल है उसको आपको देख लेना है। मतलब 12 अगस्त लिखा था, ऐसा नहीं सिर्फ 12 अगस्त को होगा, 12, 13, 14 फर्स्ट ईयर का होगा और 16 और 17 को सेकेंड ईयर का होगा। सेकेंड ईयर के एडमिट कार्ड पे सिर्फ 16 तारीख लिखा रहेगा। ठीक है, कोई भी और एरर है तो उसको आपको अपने प्रिंसिपल से बात करके उसे करेक्ट करवा लेना। तो ये सारी चीज़ें यहाँ पे लिखी गई। इस तरह से आप लोग भी अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। जैसे आप लॉगिन करेंगे, हमने आपको सबसे पहले क्या बताया, यहाँ आप आएंगे, ठीक है, बैक कर लेते हैं, जो मेन पोर्शन आपको दिख रहा था वहीं पे हम लोग यहाँ पहुँच जाते हैं। ये ठीक है, इस तरह से आपके सामने पेज खुलेगा। आपको सिंपल सबसे पहले क्लिक here पे क्लिक करना है। जैसे आप क्लिक here पे क्लिक करते हैं, यहाँ साइड में तीन लाइन है, इस पे क्लिक करना है। आपको सीबीटी फी पे क्लिक करना है। सीबीटी फी पे क्लिक करने के बाद फिर आपको साइड में आना है, तीन डॉट पे क्लिक करना है। यहाँ आपको डाउनलोड प्रैक्टिकल हॉल टिकट का ऑप्शन मिलेगा और जैसे ही सीबीटी के हॉल टिकट आते हैं वैसे ही यहाँ पे सीबीटी हॉल टिकट भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, जिसमें आप जाके अपना सीबीटी हॉल टिकट डाउनलोड कर पाएंगे। तो सभी लोग अपना डाउनलोड कर लीजिएगा, क्योंकि आईटीआई लॉगिन से भी सिंगल सिंगल ही डाउनलोड हो रहा है। तो कोशिश करिए आप लोग अपना डाउनलोड करके रखिए एंड उसके साथ आईडी प्रूफ और उस पर फोटो एक पेस्ट करके आप प्रैक्टिकल वाले दिन वहाँ जरूर पहुंच जाइएगा। साइन एंड स्टाम्प आपका उस दिन भी हो जाएगा। आप अगर पहले जाते हैं पहले भी आप जाके करवा सकते हैं। वैसे नौ और दस और ग्यारह को ITI बंद रहेगा, तो आपके पास सिर्फ दो ही दिन का ऑप्शन है, कुछ दिन आप जाके वहाँ पे अपना करवा सकते हैं। Thank you very much. ख्याल रखिएगा अपना। कोई भी डाउट हो, कोई आपको समस्या आ रही हो, कमेंट सेक्शन में लिखिएगा, आपकी पूरी हेल्प की जाएगी। Thank you.